दे दो आपके घर में न ले तो इसका ये मतलब थोड़ी आप हमें पानी भरने के लिए दे ही नहीं रहे हो एक बाल्टी पानी भर के आपने रख लिया और एक प्लास्टिक की बाल्टी में पानी भर रहे हो अब तो हमें पानी भर लेने दो राहूल मुझे एक बाद सहीं सहीं बताओं इस गाउं में सिर्फ मेरे घंपर एक हैंड पम्प है और इस गाउं में आप कुएं भी नहीं रहे क्योंकि जितने भी कुएं थे सारे के सारे सूख चुकी है और पूरा गाउ मेरे इस हैंड पंप से पानी बरने के लिए आता है मैंने कभी पानी बरने के लिए मना किया अब मैं अपने दिन बर के पानी पीने के लिए और सबजी बनाने के लिए पानी बर के रख रहा हूँ लेकिन मोदी जी आपके तो घर में हैंट पंप है आप तो कभी भी भनानी ये और पानी को पीना भी है तो हमें तो पहले भर लेने दो योगी की पान तुम्हारे समझ में नहीं है यह भी मैंने बताया अरे मेरी एक बाल्टी पानी भर चुकी यह दूसरी बाल्टी में पानी भर रहा हूँ इसके बाद तुम आराम से पानी बरते रहना पूरे दिन बरते रहना फिर मुझे पूरे दिन पानी की जरूरन नहीं पड़ेगी अज़ा मुझे जी एक बात का बुरा मत मानना आपके घर में हैंड पंप है आप अपने लिए पानी तभी भरना सुरू क्यों करते हो जब हम सब लोग पानी बनने के लिए आ जाते हैं अरे आपके तो घर में हैंड पंप है आप सुबह ही उठके पहले पानी बरके रख लिया करो यह बताओं अखलेश सुबही कैसे पानी बरके रख लूँ मेरी जैसे ही सुबही आख खुलती है तुम सब लोग यहां पर हैंड पंप के पास ख़ड़े वे मिलती हो अरे सुबह मेरे सोकर उठने से पहले तो तुम यहां पर रिकट्टी हो जाती हो मोधी जी अगर हमारे घर पर हैंड पंप होता तो हमें इतना इंतिजार धोड़ी करना बड़ता दो दो गंटे में नमबर आता पानी बरने का इतनी लंबी लहन लग जाती है आपके इस हैंड पंप पर क्या करें हमारे घर पर हैंड पंप भाई नहीं अरे लालू जी घर पर ह हैंपम लगबाने वाले हो तो आज लगबालो कम से कम मेरे घर पर ये भीड़ तो कम हो जाएगी अरए यहां तो बहुत लम्बी लेन लगवी है मेरा नंबर तो सबसे लाश्ट में आएगा क्योंकि मैं लाश्ट में हूँ जब यह भीड़ कतम हो जाएगी उसके बाद में पानी बरने के लिए आउंगा मैं तो